जय हिंद इस वीडियों हमनों का डानी भील मार आईपियों के बारें बात करेंगे आज इस आईपियों के ओपन होने का दूसरा दिन है और आज यह आईपियों पूरा भर चुका है ऐसे में जो लोग सिर्फ लिश्टिंग इनके इसमें अप्लाई करना चाह रहे थे वो कल त 27 जनवरी को और 28 जनवरी यानि के दूसरा दिन है और सिर्फ दूसरे दिन आईपियों पूरा भर चुका है या यूं कहें कि ओफर सब्सक्राइब हो चुका है क्लोजिंग डेट है 31 जनवरी यानि कि जो लोग अभी तक इसमें बिट नहीं प्लेस कर पाएं उनके पास सिर् आज की बात करें तो आज यहां आईपियों 1.13 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है अर्थात जितना जुरुत था उससे ज्यादा ही सब्सक्राइब हो चुका है ऐसे में अभी तक जो लोग इसमें बिट नहीं प्लेस किया है वो जब मंडे को 31 तारी को इसमें बिट है देखिए जो की वाइवी की कैटेगरी है जिसमें बैंक और मुच्वल फंडस आते हैं उन लोगों ने सिर्फ 0.39 टाइमस इसको अभी तक सब्सक्राइब किया है और रिटेल कैटेगरी जिसमें हम लोग आते हैं जो मैक्सिमुम दो लाग तक का निवेस इसमें करते हैं वो अभी तक 1.85 टाइमस इसको सब्सक्राइब किया है यह कहें कि अभी तक यह जो आई-पी ओफर सब्सक्राइब हुआ है यह सिर्फ रिटेल कैटेगरी वालों की वज़हसे हुआ है इंपलोई की बात करें मतलब जो अडानी वीलमार कंपनी के इंपलोई है उन्होंने सि तो आपको यह जो प्राइस है इस पर एक पर पर एक चूट भी मिलेगा इस तरह आई पूरा आज तक देखें तो 1.13 सब्सक्राइब हो चुका है मतलब एक बात होते है कि इस IPO में अच्छी लिश्टिंग गेन मिलने की उमीद है क्योंकि अभी इस IPO में एक दिन बचा है और जो यह QIV और NII वाले लोग होते हैं यह बहुत स्मार्ट होते हैं यह किसी भी IPO हमेशा लास्ट डे अप्लाई करते हैं क्योंकि यह मार्केट को मूट को उस दिन तक भाप जाते हैं और यह भी देख लेते हैं कितना सब्सक्राइब हुआ है तो जब दूसरे दिन पूरा ओबर सब्सक्राइब हो चुका है तो उमीद है तिसरा दिन और ज्या